हेलो गाइस आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल Study Material by DS में और मैं DS आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ बात कर रहे हैं लेकपाल के एक्जाम के बारे में आपके द्वारा ऑफिसली आपे जारी कर दी गई है तो आप लोग वीडियो में पूरा लार्ट तक बने रहें UPSC की ओफिसल वैफसाइट पर और दिखाते हैं कि आपको किस तरह से लेटर को जारी करना है और लेटर में क्या कुछ आपको UPSC की तरफ से बताया गया है तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइस आप लोग इसमें पर देख रहे हैं आप जैसे ही Google में सर्च करेंगे UPSC.gov.in और नीचे के साइद स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर नोटिस वोड में करना है नोटिस जो कि आज की ही डिट यानि की 21 अप्रेल का दिखाई देगा इसमें लिखा है आयोग द्वारा बरस 2022 में आयोजित की जाने वाली लेखेत परीच्छाओं का बारसिक कैलेंडर तो इस पर आपको सिंपली टच कर देना है जैसे आप इस पर किलिक करेंगे तो आपके सामने डाउनलोड का ओफसन आएगा मतलब कि यहां से आप लोग लेटर जारी जो किया गया है उसको डाउनलोड कर सकते तो मैंने पहले ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसको सिंपली यहाँ पे ओपन करूंगा ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह ऐसे आपके जो लेटर है जहां पर जारी किया गया है वो आपके सामने आ जा गया लिखाए उत्तर प्रदेश अधिनस्त सेवा चैने आयोग पिका भवन तिरती एक तल गोमिती नगर लखनोग लिखाए आवसक सूजना उत्तर परिक्षा होने वो आपकी आठ माई सन 2022 को होगी इसके नावा नीचे लिखाए दूसरे नमर पर राजी किरसी उत्तपादन मंडी परिसत सहीं तसंबर के प्रति होगा या अत्मक जो आपकी परिक्षा है या आपकी 22 माई 2022 को इसके रावा आपका सबसे मोस्ट इंपोटन ज दिन रविवार को आपका लेक्पाल का जो मैंस का एक्जाम है वो यहाँ पर यूपी तरफल सी कंड़क्ट कराने वाली है इसके लावा अगर आपने इनमेंस से किसी भी फॉर्म के लिए अपलाई किया है तो आप लोग अपनी डेट देख सकते हैं कि किस डेट पर आपका कंड़क्ट होने वाला है फिलाल के लिए यह वीडियो सिर्फ लेकपाल की मंदिन जार बनाये गया है तो लेकपाल का जो आपका मैंस का एक्जाम है वो आप साफ़ आप यहां पर देख सकते हैं कि 19 जून जी हां दोस्तों 19 जून सन 2020 को आपका जो है वो यहां पर कंड़क् को पूरे मैनत कर लेनी है और लेकपाल का एकजाम अच्छे से देना है तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों की भी शेयर करें अगर जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेश जरूर करने है ताकि ऐसी मज़ेदार और आपके फायद जा बारत बंदे मतरम